प्रतेक वर्ष की भाते इस वर्ष भी शिरी दादी राणी सती जीवाशिव जी महराज ट्रस्ट ने अपना एक सो चार वाँ वार्षिक उत्सव बढ़ी उत्सा एवं उमंग के साथ पूजन भंडाराच अपन भोग चुन्री उत्सव अंतरास्टी भजन गायक जितेन जैन एवं कोलकता के सुप्रेश्ट भजन का एक रूपाली सरकार द्वारा भजनों का कारेकरम शिंगार दर्शन भव्य पंडाल में होना सुनिश्चित किया गया प्रती वर्ष इस महुत्सव में सैक्लो परिवार समलित होते हैं दादी राणी सती वाशिव जी महराज वर्ष से अन्वरत सेवा का खार करते आ रहे हैं हैं यहां अपर सुंदरवाठी का भव्य मंदिर जुन जुन के बाद पहला मंदिर कानपूर में सुंदर धर्म्शाला भक्तों के मन और भजन को आनन्दीद करता है मंदे परिशत के पट 11 बजे तक खुले रहेंगे ये जानकारी आज श्रीदादी राणी सती जीवाशिव जी माराज ट्रस्ट द्वारा प्रेसवाता की गई जिसमें ये जानकारी दी गई आये सुने क्या कुछ बोले पतादिकारी मंदे प्रश्ट का ये 104 वर्स है तर प्रसम तो ये कि ये जो कारकरम जो प्रेसी वर्स होता है बहुत उल्लास और उत्सा के साथ मनाया जाता है इसमें सभी परिवार है खली इसके अंदर ऐसा नहीं है कि राणी सपी दादी परिवार हो आजपास के जिले के परिवार भी आते हैं दर्सन करते हैं और एक बहुत बढ़ी चीजी इस मंदिर की इससत जो वह बताना भूल गया जो भी जिस मनों कामने से आता है ये निस्ट उन्होंने जो भी अपनी सेवाय प्रदा अनवरत सेवाय देते हैं और उनके मन में किसी तरह स्वार सो लोग बने हैं मंदिर की तरफ से यहाँ पर एक सुंदर धरमसाला है जिसमें की अनपूर्णा रसोई चलती है 365 दिन चिकिस्टा के कैम लगते हैं नेत्र चिकिस्टा द सदर से उनके परिवारों में यह संस्क्रती बढ़ती जा रही है दिन पर दिन ये देने सिर्फ इन प्रेश्टी गड़ों को की स्रेज आता है कि उन्होंने इस चीज के आगे बढ़ाया है कि संस्कारों को की अपने घर के साधी ब्याप जनम दिन किसी भी उस्व पर सर प्र जगट मैनिजिंग तस्ती कि शिवगी महराज रस्त हमारा ये रस्त कानपूर के अंदर एक सुचाल वर्स से स्थापित और उस प्रांगण के अंदर इस रस के अधीन रानिशति देवी हमारे राजिस्तान की देवी है उनका मंदर है हर साल वाशिक उत्तव हमारा भादी मह नवस्कु दादी जी का होता है, दो तारिक को चोड़स और तीन तारिक को में दिवस बिद्वस होता है, जिस दिन हम इस मंदर के अंदर सुबह से लेगे रात प्रक, तारे कारीकरम का आयोजन करते हैं, करीब्द से पंदर जार भक आते हैं, दिवस्क प्रकार की पूजार द स्ट्रीगन कानपूर लोकल की सभी सम्मानित भक्तों के द्वारा सम्मिलित उनके सयोग से यह कारिक्रम हर वश भरी भाती भूर दून नाम से मनाया जाता है। इनके भजन विश्व विख्यात हैं, लोग सुनने को हमीशा हाटू रहते हैं, वो कारिक्रम अपना देंगे, इसके अलावा माई का शिंगार, शप्पन भोग और रमाम कन्या भोजन बगर की सेमाएं बंदारा, राम्मन भोज ये सब सेमाएं हर साल की तरह होंगी। मैं बरत्कुमार भगट मैनेजिंग टस्ती के शिर्गी महराज टस्त, हमारा ये टस्त कानपूर के अंदर एक सुचार्वर्स से स्थापित हैं, और उस प्रांगण के अंदर इस टस्त के अधीन, रानीशती देवी हमारे राजिसान की तो देवी हैं, उनका मंदर है। हर साल वार्शिक उत्त, हमारा भादी महावस को दादी जी का होता है, दो तारिक को चौदर्स और तीन तारिक को में जिवस होता है, जिस दिन हम इस मंदर के अंदर सुबह से लेके रात प्रक सारे कारिक्रूमों का आयोजन करते हैं, करीब दस से पंदर जार भक्ष आते है जिवत प्रकार की पूजार दर्शन करते हैं, दर्शन का लाब लेते हैं और सारे कारिकरमों का आनंद लेते हैं एक सो चार सार हो गए इस मंदे को और इस कारिक्रम को ओठे हर वर्ष हमारे टस्टीगन कानकुर लोकल की सभी सम्मानित वक्तों के द्वारा सम्मिलित उनके सयोग से यह कारिक्रम हर वर्ष गरीबाती धूर धून नाम से मनाया जाता है। के भजन गायक रहे हैं जो जिनका स्वर्गवार्स हो गया है उनके बांजे जितेन जैन जी वह रुपारी सरकार जी करकत्रे से आ रहे हैं इनके भजन विश्व विख्यात हैं लोग सुनने को हमीशा आतू रहते हैं वो कारिक्रम अपना देंगे इसके अड़ावा माई का शि सिमाएं बंदारा राम्मन भूद गी सब सिमाएं हर साल कित्र होंगी